Welcome to next exam. आज है 23 नवंबर 2022 और 30 नवंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में फिलिस्तीनी लोगों के साथ एकजुटता का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 29 नवंबर को फिलिस्तीनी लोगों के साथ एकजुटता का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। फिलिस्तीन से संबंधित मुद्दों के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए हर साल 29 नवंबर को ये फिलिस्तीनी लोगों के साथ एकजुटता का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। अच्छा, ये इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है। तो नवंबर में अभी तक जितने भी इंपॉर्टेंट डे बनाए गए हैं सारे मैंने यहाँ पे बिल्कुल सीक्वेंस में लिखे हैं। आप वीडियो को पॉज करिए और नवंबर में अभी तक जितने भी इंपॉर्टेंट डे बनाए गए हैं सारे एक बार रिवाइज करिए। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पिछले 8 वर्षों में भारत के दुग्ध उत्पादन में कितने मीट्रिक टन की वृद्धि हुई है? तो पिछले 8 वर्षों में भारत के दुग्ध उत्पादन में 83% की वृद्धि हुई है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। और अब इंडिया दुनिया का सबसे बड़ा मिल्क प्रोड्यूसर बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में S and P global ratings ने 2022-23 में भारत की आर्थिक वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया? तो अभी S and P global ratings ने 2022-23 में भारत की आर्थिक वृद्धि दर 7% रहने का अनुमान लगाया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। पहले 7.3% रहने का अनुमान लगाया था, जिसे अब घटाकर 7% कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केबीआईसी के अध्यक्ष मनोज कुमार ने कहां रिहैब परियोजना का उद्घाटन किया? तो केबीआईसी के अभी अध्यक्ष हैं मनोज कुमार, इन्होंने नैनीताल में रिहैब परियोजना का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब ये रिहैब परियोजना ये किससे संबंधित है?
एक्चुअल में होता क्या है, जो मानव बस्तियाँ हैं उन पर जंगली हाथी हमले कर देते थे। तो जंगली हाथियों के हमलों से मानव बस्तियों को बचाने के लिए ये एक रिहैब परियोजना शुरू हुई है। इसमें क्या होता है, जैसे ये सपोज मानव बस्ती है, इसके बाहर मधुमक्खियों की पेटियाँ रख दी जाती हैं, जिन पेटियों में मधुमक्खियाँ रहती हैं उनको रख दिया जाता है और इन सभी पेटियों को एक वायर से कनेक्ट कर दिया जाता है। अब अगर कोई हाथी जैसे ही इस बाउंड्री को क्रॉस करने की कोशिश करता है, तो जैसे ही ये बाउंड्री क्रॉस होती है तो इस जो तार बंधा हुआ है, ये वायर बंधा हुआ है, इसमें खिंचाव होता है और सभी मधुमक्खियां बाहर आ जाती हैं। तो जो क्रॉस करता है उस पर हमला कर देती हैं, जिससे कि वो वापस लौट जाता है। तो इसमें दो फायदे होते हैं, एक तो हाथी के साथ टकराव नहीं होता और दूसरा मधुमक्खियों से हाथियों को भगा दिया जाता है और मधुमक्खियां रहती हैं तो उससे क्या होता है, शहद भी बनता है। तो ये है रिहैब परियोजना। इसका उद्घाटन अभी नैनीताल में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में लैंगिक हिंसा के खिलाफ केंद्र सरकार ने कौन सा अभियान शुरू किया है? तो लैंगिक हिंसा के खिलाफ अभी केंद्र सरकार ने नई चेतना नाम का अभियान शुरू किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। लैंगिक हिंसा के बारे में महिलाओं और बालिकाओं को जागरूक करने के लिए केंद्र सरकार ने ये नई चेतना नाम का अभियान शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विजय हजारे ट्रॉफी में किस राज्य के खिलाड़ी ऋतुराज गायकवाड़ ने एक ओवर में सात छक्के लगाए हैं? तो ऋतुराज गायकवाड़ ये महाराष्ट्र के हैं और अभी इन्होंने उत्तर प्रदेश के खिलाफ मैच में एक ओवर में सात छक्के लगाकर नया रिकॉर्ड बना दिया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब महाराष्ट्र, तो ये है मैप में महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की कैपिटल क्या है? मुंबई। महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर कौन है? एकनाथ शिंदे। और महाराष्ट्र के गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। अभी महाराष्ट्र सरकार ने स्वतंत्रता सेनानियों की पेंशन को दोगुना करने का फैसला लिया। कोरोना के बाद नई कंपनियाँ खोलने में महाराष्ट्र टॉप पर रहा है। महाराष्ट्र के रंजन गाँव में इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर विकसित किया जाएगा। महाराष्ट्र सरकार साइबर इंटेलिजेंस यूनिट स्थापित करेगी और महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री ने वंदे मातरम पहल शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने दिग्गज चीनी कंपनी हुआवेई पर प्रतिबंध लगाया है? तो हुआवेई ये एक चाइनीज कंपनी है, इस पर अभी अमेरिका ने प्रतिबंध लगा दिया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। जनरली बोलचाल में इसे वाई भी कहते हैं। तो ये एक चाइनीज कंपनी है, इस पर अभी अमेरिका ने प्रतिबंध लगाया है। अब अमेरिका ने प्रतिबंध लगाया है तो अमेरिका के प्रेसिडेंट कौन है? Joe Biden.
अमेरिका ने भारत को करेंसी मॉनिटरिंग लिस्ट से हटा दिया है। अरुणा मिलर ने अमेरिकी राज्य मैरीलैंड के उपराज्यपाल का पद संभाला है। अमेरिका और दक्षिण कोरिया ने विजिलेंट स्टॉर्म सैन्य अभ्यास का आयोजन किया। अमेरिका ने अपनी नई राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति जारी की है। अमेरिका का हार्ट्सफील्ड जैक्सन अटलांटा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा दुनिया का सबसे व्यस्त हवाई अड्डा बना है। इंडिया और अमेरिका के बीच में कौन कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती हैं? कोप इंडिया, टाइगर ट्रम्प, वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो प्रेजेंट टाइम पे हमारे केंद्रीय पशुपालन, मत्स्य पालन और डेयरी राज्य मंत्री हैं संजीव बालियान। इनको अभी राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। दुग्ध के क्षेत्र में अनुकरणीय योगदान और दुग्ध के क्षेत्र में जो अनुकरणीय वृद्धि हुई है उसके लिए इन्हें राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय ने यूनेस्को पुरस्कार जीता है। ये वास्तु संग्रहालय कहाँ है? तो ये मुंबई में है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। सौ साल से भी ज्यादा पुराना ये संग्रहालय है और इसको अभी यूनेस्को पुरस्कार मिला है। अब यूनेस्को यानी कि United Nation Educational Scientific and Cultural Organization, इसकी स्थापना कब हुई? 1945 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? पेरिस में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे हेड कौन है? आउड्रे अजोले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आर के सिंह ने किस राज्य में 10 मोबाइल हेल्थ क्लिनिक का उद्घाटन किया? तो हमारे प्रेजेंट टाइम पे केंद्रीय विद्युत नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री हैं आर के सिंह। इन्होंने अभी बिहार में 10 मोबाइल हेल्थ क्लिनिक का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब बिहार, तो ये है मैप में बिहार। बिहार की कैपिटल क्या है? पटना। बिहार के चीफ मिनिस्टर कौन है? नीतीश कुमार। और बिहार के गवर्नर कौन है? फागू चौहान। अभी गृह मंत्री अमित शाह ने बिहार के सारण में लोकनायक जयप्रकाश नारायण की प्रतिमा का अनावरण किया। बिहार सरकार ने स्कूलों में अनिवार्य खेल पीरियड और नो बैग डे शुरू करने का फैसला किया है। बिहार की खगोलीय वेधशाला को यूनेस्को की महत्वपूर्ण संकटग्रस्त विरासत वेधशालाओं में शामिल किया गया और फ्लिपकार्ट ने बिहार राज्य कौशल विकास मिशन के साथ समझौता किया है। अच्छा, बिहार में वाल्मीकि नेशनल पार्क भी है। बिहार के जरदालू आम को जीआई टैग मिला था। बिहार के शाही लीची को जीआई टैग मिला है। बिहार के मखाना को भी जीआई टैग मिल चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस मंत्रालय ने इकतालीसवें भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले में पुरस्कार जीता है? तो अभी स्वास्थ्य मंत्रालय ने।
इकतालीसवें भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले में पुरस्कार जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। सार्वजनिक संचार और पहुँच में उत्कृष्ट योगदान के लिए स्वास्थ्य मंत्रालय ने यह पुरस्कार जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश के बीच हरिमऊ शक्ति अभ्यास शुरू हुआ है? तो अभी अपने देश भारत और मलेशिया के बीच हरिमऊ शक्ति अभ्यास शुरू हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। हरिमऊ शक्ति अभ्यास ये पुलाई क्लुआंग में शुरू हुआ है। मलेशिया के पुलाई क्लुआंग में ये हरिमऊ शक्ति अभ्यास शुरू हुआ। अब मलेशिया, तो ये है मैप में मलेशिया। मलेशिया की कैपिटल क्या है? कुआलालंपुर। मलेशिया की करेंसी क्या है? मलेशियन रिंगिट। और मलेशिया के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? अनवर इब्राहिम। कौन है? अनवर इब्राहिम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने मंकी पॉक्स का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो अब डब्ल्यू एच ओ ने मंकी पॉक्स का नाम बदल के एम पॉक्स कर दिया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब डब्ल्यू एच ओ यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना कब हुई? सेवेंथ ऑफ अप्रैल 1948 को। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जिनेवा में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे हेड कौन है? Tedros Adhanom Ghebreyesus. Next question है, हाल ही में किसने हिंदी पखवाड़ा 2022 के विजेताओं को पुरस्कार प्रदान किए हैं? तो हमारे लोकसभा के स्पीकर हैं ओम बिरला। इन्होंने अभी हिंदी पखवाड़ा 2022 के विजेताओं को पुरस्कार प्रदान किए। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की फिल्म आगंतुक ने international film festival of India के फिल्म बाजार खंड में प्रसाद डीआई पुरस्कार जीता है? तो ये बांग्लादेश की फिल्म है आगंतुक, इसने ये पुरस्कार जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। और ये जो international film festival of India है, इस बार ये गोवा में हुआ है। अब बांग्लादेश, तो ये है मैप में बांग्लादेश। बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? ढाका। बांग्लादेश की करेंसी क्या है? टका। बांग्लादेश की प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? शेख हसीना। और बांग्लादेश के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? अब्दुल्ला हामिद। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में कैसे पेरू के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया। तो अभी बेट्सी शावेज को पेरू के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया। यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते।
अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने पहला डेविस कप खिताब जीता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप है, उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.